Hello everyone, welcome to Fresh Learning Academy. अगर आप IGNOU के किसी कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे थे और अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैं आपको बताऊंगी सारी डिटेल, सारी प्रोसेस, कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं और क्या है लास्ट डेट। तो लास्ट डेट बस दो दिन बाद ही है, यानी कि थर्टी फर्स्ट जुलाई 2020 है लास्ट डेट IGNOU के किसी भी कोर्स के लिए अप्लाई करने के लिए। IGNOU admission 2020 में जुलाई सेशन के जो एडमिशन है वो 31 जुलाई को समाप्त होने वाले हैं। कुछ इंपॉर्टेंट लिंक है, वेबसाइट है जहां पर आप जाकर इन कोर्स के डिटेल देख सकते हैं। वेबसाइट पर जाकर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और एक लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, जहां जाकर आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। हालांकि IGNOU को कौन नहीं जानता, फिर भी फटाफट एक नजर डाल लेते हैं कि क्या है IGNOU. तो IGNOU है इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी, जो एस्टैब्लिश हुई थी सितंबर 1985 में। ये न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। इसके 67 रीजनल सेंटर्स हैं और ये एक गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। यहाँ पर डिस्टेंस ओपन और ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। 277 कोर्सेज अवेलेबल हैं और ऑफिशियल वेबसाइट है ignou.ac.in और ऑफिशियल वेबसाइट फ्रेश एडमिशन के लिए है ignouadmission.samarth.edu.in। साल में दो बार यहाँ एडमिशन होते हैं, जनवरी साइकिल और जुलाई साइकिल। तो आज हम बात करने वाले हैं जुलाई साइकिल की, क्योंकि जुलाई साइकिल के लिए एडमिशन जून सिक्स से स्टार्ट हो गए थे और लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट जुलाई 2020 है। UG courses, PG, पीजी डिप्लोमा, certificate diploma, appreciation, awareness, ये सारे सर्टिफिकेट्स के लिए जो एडमिशन है वो थर्टी फर्स्ट जुलाई को खत्म होने वाले हैं। तो ये है सारी डिटेल्स। आगे चलिए जानते हैं कि कैसे आपको इन कोर्सेज के लिए अप्लाई करना है। अगर आप फ्रेश एडमिशन लेने वाले हैं और क्योंकि अभी ट्वेल्थ का भी रिजल्ट आ गया है, तो ट्वेल्थ के बाद कई सारे ऐसे कोर्सेज अवेलेबल किए हैं IGNOU ने जहां पर आप एडमिशन ले सकते हैं। तो अगर आपका फ्रेश एडमिशन है तो चलिए जान लेते हैं कि क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये है कि आप अगर बैचलर प्रोग्राम के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप टेंथ और twelfth board exam, any equivalent exam from a recognised board से पास किए हुए हों। मास्टर्स प्रोग्राम के लिए आपके पास बैचलर्स डिग्री होना चाहिए रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। अगर आप एडवांस सर्टिफिकेट प्रोग्राम के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको टेन प्लस टू या फिर कोई इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन कंप्लीट किया हुआ होना चाहिए। पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा प्रोग्राम के लिए आपको अपना ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड स्ट्रीम में आ, होना चाहिए आपका, जब आप पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कोर्सेज के लिए अप्लाई कर रहे हैं। अगर बात करें एमफिल कोर्सेज की तो masters degree in a relevant discipline with minimum 55 मार्क्स और 50 percent marks for S C S T P H candidates. PhD courses के लिए MPhil degree, masters degree in the relevant discipline with minimum 55% is required. तो ये है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। आप जल्दी से एक नजर डाल सकते हैं स्लाइड पर, जहां पर मैंने आपको बताया है कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चे जिनका रिजल्ट आ गया और वो अभी किसी ग्रेजुएशन प्रोग्राम के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनके लिए बहुत ही अच्छा मौका है, क्योंकि बहुत अच्छे कोर्सेज अवेलेबल हैं IGNOU में। तो एडमिशन का प्रोसीजर और क्या स्टेप है ये यहाँ पर मैंने मेंशन किया हुआ है। साथ ही at the last, at the end of this presentation, I will show you the steps, कैसे आपको वेबसाइट पे जाना है, बकायदा मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। तो सबसे पहले जिन भी स्टूडेंट्स को एडमिशन चाहिए IGNOU में, वो ऑफिशियल वेबसाइट IGNOU में जाएंगे और सबसे पहले फर्स्ट स्टेप होगा आपको IGNOU की वेबसाइट पे जाना है, ignou.ac.in पे। सेकेंड स्टेप होगा होम पेज पे जाकर लिंक पे क्लिक करना है, रजिस्टर ऑनलाइन। थर्ड स्टेप रहेगा फ्रेश एडमिशन के लिए आप ड्रॉप डाउन मेन्यू में जाएंगे तो आपको फ्रेश एडमिशन दिखेगा, वहां पर आपको क्लिक करना है, साइन इन करना है अपने नेसेसरी डिटेल्स और सबमिट पर क्लिक करना है। फिफ्थ स्टेप में आपको login credentials, register mobile number and email ID. Seven step पे आपको उन क्रेडेंशियल्स की मदद से आगे की प्रोसीजर को पूरा करना है। आप ये बात ध्यान रखें कि आप सारी डिटेल्स बहुत ही अच्छे से फिल करें, सारे नेसेसरी डिटेल्स रिक्वायर्ड फील्ड में ही आपको फिल करना है। उसके बाद आपको नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स जिस भी फॉर्मेट में आपसे मांगा गया है उसे अपलोड करना है। कौन से फॉर्मेट में आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे ये भी मैं आपको आने वाली स्लाइड में बताने वाली हूँ। उसके बाद आपको फी पे करना है और फाइनल सबमिट बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप फाइनल सबमिशन करेंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का, उसके बाद आप अपने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं फर्दर रेफरेंस के लिए। ये एक स्क्रीनशॉट है कि स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसा दिखेगा। अब जान लेते हैं कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे अगर आप IGNOU जुलाई सेशन के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। Scan documents required for IGNOU July online registration होंगे आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स जो कि लेस देन 400 केबी होना चाहिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के प्रूफ ये भी 400 केबी से कम के होने चाहिए। सिग्नेचर 100 केबी से लेस का होना चाहिए। Scan copies of the following documents will be required while filling up the IGNOU application form जो मैंने आपको बता दिया है। साथ ही पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ ये 100 केबी से लेस होना चाहिए और एज प्रूफ। तो ये सारे वो डॉक्यूमेंट्स हैं जिसके स्कैन्ड कॉपीज आपको लगेगी अप्लाई करते हुए। फी का पेमेंट आप क्रेडिट, डेबिट, नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं। जैसे ही आप अपना पेमेंट करेंगे वैसे ही आपको पेमेंट कंफर्मेशन कंफर्मेशन मैसेज मिल जाएगा, एसएमएस और ईमेल एड्रेस जो आपने रजिस्टर किया था जब आप एप्लीकेशन भर रहे थे। तो जैसे ही आपका ये एडमिशन कंप्लीट हो जाएगा सक्सेसफुली, उसके बाद आपको फी पे करना है। Credit card, master, Visa, debit card, master, Visa, RuPay, net banking, ATM card, ये सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं। तो आप किसी भी मोड को यूज करके अपना फी पेमेंट कर सकते हैं।
ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको IGNOU में एडमिशन लेते समय ध्यान में रखना है। वो ये है कि अगर आप मैनेजमेंट कोर्सेज के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका सिलेक्शन जो होगा वो ओपन मैट एग्जाम में जो आपका स्कोर आया है उसके थ्रू होगा। जो भी एडमिशन लेना चाहते हैं बीएड कोर्सेज के लिए उनका सिलेक्शन भी बेस्ड होगा नेशनल लेवल एंट्रेंस टेस्ट के ऊपर। एमफिल इकोनॉमिक्स के लिए वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जो क्वालिफाइड है यूजीसी नेट विथ जेआरएफ। और इन केस कोई भी मिस्टेक आपने की है एडमिशन फॉर्म में तो आपको उस मिस्टेक को करेक्ट करना है और करेक्शन विंडो भी आपको दिया गया है। करेक्शन विंडो का एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ ड्यूरेशन होता है, तब तक आप जाकर अगर कोई भी आपने गलती कर दी है तो उसको जाकर ठीक कर सकते हैं। सारी चीज़ें बहुत आसान है क्योंकि बहुत अच्छे से IGNOU ने ये सारी चीज़ें मेंटेन की हैं। अगर आपको अपना रजिस्ट्रेशन स्टेटस ट्रैक करना है या आपने जो भी फॉर्म भरा हुआ है तो तो भी आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप know your admission registration detail पे क्लिक करके वो सारे डिटेल्स जान सकते हैं। थर्ड स्टेप में आपको आपका जो नाइन डिजिट एनरोलमेंट नंबर मिला है और जो प्रोग्राम कोड, जिस प्रोग्राम के लिए आपने अप्लाई किया है वो उसको लेकर सबमिट बटन पर क्लिक करना है और फोर्थ स्टेप पे आपको आपका रजिस्ट्रेशन स्टेटस डिस्प्ले हो जाएगा, यानी कि दिख जाएगा। इससे पहले कि मैं आपको दिखाऊं कि फॉर्म कैसे भरना है, कैसे आपको वेबसाइट पे डालना है, कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो आप सबके दिमाग में होंगे, तो चलिए उसको आंसर कर लेते हैं फटाफट। What is the mode of application for admission into IGNOU courses 2020? तो आपको बता दूं कि ये एप्लीकेशन प्रोसेस दोनों तरीके से है, ऑफलाइन भी है और ऑनलाइन भी है। When do admission start for IGNOU 2020 courses? तो मैंने आपको बताया जनवरी और जुलाई दो ये सेशन होते हैं। तो अभी हम जुलाई सेशन की अगर बात करें तो 31 जुलाई 2020 आखिरी डेट है इन कोर्सेज के लिए अप्लाई करने के लिए। Which courses of IGNOU 2020 will need candidates to have cleared an entrance examination? मैंने इसके पहले ही स्लाइड में आपको बताया कि कौन से ऐसे कोर्सेज है जिसके लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम क्लियर होना जरूरी है। अगर हम IGNOU 2020 courses की बात करें तो B Ed, M Ed, M B A, post B S C nursing ऐसे कोर्सेज हैं जिसके लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करना जरूरी है एडमिशन लेने के लिए। सवाल है कि is it possible to purpose pursue multiple IGNOU courses 2020 at a time? तो इसके लिए आप आंसर देख सकते हैं कि ये लिखा है कि candidates are allowed to pursue only a certificate course along with a program of 1 year or longer. However, the university will not make any adjustment if the dates of examination or counseling of both the subject clash with each other. तो बिल्कुल साफ-साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि बिल्कुल भी IGNOU की जिम्मेदारी नहीं होगी अगर आप दो कोर्सेज सर्टिफिकेट प्रोग्राम कर रहे हैं दूसरे प्रोग्राम के साथ और अगर उसकी एग्जाम की डेट क्लैश करती होगी तो वो आपकी जवाबदारी होगी। तो सेफर साइड में आप एक ही कोर्स कीजिए। When will the term end examination be conducted for IGNOU 2020 courses? तो पहले आप एक बार एडमिशन ले लें, बाकी सारी अपडेट्स आपको खुद ही पता चल जाएंगी। तो ये सारे कुछ ऐसे क्वेश्चंस थे जो ज्यादातर लोग पूछते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है प्रोसेस।
So yes, it is very easy. कैसे करना है आपको IGNOU के लिए रजिस्ट्रेशन एडमिशन के लिए, तो सबसे पहले आपको जाना है ignouadmissions.co.in, आप ये यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद आप जैसे ही यहाँ क्लिक करोगे आपको सबसे ऊपर दिख जाएगा IGNOU admissions open, IGNOU registration for 2020 batch. आपको बता दूँ कि एडमिशन 31 जुलाई तक ही ओपन है। इस पेज पे सबसे पहले आपको अपना ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, आप किस लिए अप्लाई कर रहे हैं, क्या आप न्यू IGNOU ADMISSION एनरोलमेंट इस साल के लिए आप नया एडमिशन लेना चाहते हैं, और अगर नहीं तो री रजिस्ट्रेशन के लिए ये कॉलम है, पर फ्रेश एडमिशन के लिए आपको यहाँ क्लिक करना है। उसके बाद आपको आपका नाम, father's name, mother's name, date of birth, gender, what is preferred choice of your course, वो आपको यहाँ लिखना है, और साथ ही आपका जो करंट एड्रेस है वो भी लिखना है पिन कोड के साथ। इसके बाद आपको एक डिस्क्लेमर आएगा कि I agree to the terms of service, refunds and privacy policy on this website. उसके बाद आपको एक्सेप्ट टर्म्स एंड ऑर्डर कर देना है, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऐसे फी पेमेंट के मोड हैं, आप किसी से भी फी पे कर सकते हो। अब यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं जो सवाल हमारे मन में होता है अगर आपका फ्रेश एडमिशन है कि इज IGNOU डिग्री वैल्यूबल, तो बिल्कुल IGNOU की डिग्री वैल्यूबल होती है और इसका हर जगह क्योंकि ये एफिलिएटेड है यूजीसी और एआईसीटीई से, सो जो भी यहाँ से कोई भी ग्रेजुएशन या डिग्री कोर्स करता है वो सारे एलिजिबल होते हैं गवर्नमेंट जॉब्स तक के लिए अप्लाई करने के लिए, तो बिल्कुल ये वैलिड है। Can I take admission in IGNOU now? तो जी हाँ, अभी जुलाई सेशन के लिए एडमिशन चल रहे हैं, थर्टी फर्स्ट जुलाई इसकी लास्ट डेट है, तो आप इसके लिए अभी एडमिशन ले सकते हैं। IGNOU का फुल फॉर्म क्या है, तो ये तो आपको अब तक पता ही होगा कि इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी ये नाम है, और IGNOU गवर्नमेंट है कि प्राइवेट, तो इसको आप जान सकते हो। ये पूरा यहाँ पर आपको डिटेल दिया गया है कि ये पब्लिक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, है ना। तो अब हम बात कर लेते हैं, ये सारी चीजें आप यहाँ पर जाकर चेक कर सकते हो। फीस स्ट्रक्चर के बारे में आप अपने कोर्स के हिसाब से जिस कोर्स पे आपको एडमिशन लेना है आप वहाँ जाओगे तो आपको उस कोर्स से जुड़ी तमाम जानकारियां मिल जाएंगी, क्या फीस है, क्या ड्यूरेशन है, वो आ, कौन आपको टीच करेंगे, कौन सी फैकल्टीज हैं, ये सारे आपको यहाँ पर पता चल जाएंगे। आप नीचे देखेंगे तो ये भी सारी चीजें आपको देख दिख जाएंगी, IGNOU registration, admission form, courses fee, ये सारा आपको जिस भी चीज में इंटरेस्ट है आप वहां जाकर क्लिक कर सकते हो। अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो IGNOU रजिस्ट्रेशन पे जाओगे, कोर्सेज और फीस के बारे में पता लगाना है तो आप यहाँ क्लिक करोगे तो आप ये देख सकते हो सारे कोर्सेज के नाम, प्रोग्राम्स के नेम, साथ साथ प्रोग्राम कोड और उसकी क्या फीस है वो सारी आपको यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगी। क्योंकि ये काफी सारे कोर्सेज हैं तो आप अपने हिसाब से चूज कर लें कि आपको कौन से कोर्स में एडमिशन लेना है। बात की जाए अगर एडमिशन फॉर्म की तो आप यहाँ क्लिक करेंगे तो ये पहले ही आप ये पेज देख चुके हैं।
यहाँ पर आपको एडमिशन फॉर्म दिख जाएगा, जो डिटेल्स आपको यहाँ सारी फिल करनी है। IGNOU रजिस्ट्रेशन की बात करें तो यही पेज है जहाँ से एडमिशन आप करना चाहते हो, वो पेज ओपन हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप IGNOU के लिए अप्लाई कर सकते हो। IGNOU नो डाउट यहाँ के कोर्सेज काफ़ी अच्छे हैं। मैंने खुद ने यहाँ से एक दो कोर्सेज किए हैं और जो क्वालिटी होती है, जो कंटेंट होता है कोर्स का, वो बहुत अच्छा होता है। तो ऐसा नहीं है कि ईजिली आप यहाँ के कोई भी पेपर को क्रैक कर लोगे या बहुत इजी होता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।